आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चिकन मसाला रेसिपी रेस्टोरेंट स्टाइल में और आज हम इसे बनाने वाले हैं एक तम डिफ्रेंट स्टाइल में बट बहुत ही इजी तरीकी से बहुत ही डिलुशियस पनकर ये टिश्ट तयार होती है आप इस रेसिपी को एक बा आप कीजिएगा चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कीजिएगा तो चीकन मसाला बनाने के लिए हमसे पहले चाहिए हाथ केजी हमने चीकन लिया है और उसको अच्छी तरह से वाच करके हमने एक साइट पर रख दिया है और इसको अब हम करेंगे मेरी ने एक कटोरी हमने दाही और तीन चार मिर्चें बीच में काट करके ले ली हैं और आदा चमच अल्दी पाउडर और एक चमच कश्मीरी लाल मिज पाउडर और एक चमच नमक और एक प्याज फ्राई करके हमने ले ली हैं और कुछ अरा धनिया और एक चम्मत अदरक लाहसन का पेश्ट और यह सब को मिक्स कर लेंगे और मिर्च हमें कश्मीरी ही लेनी है क्योंकि हमें को इसमें फूट कलर अलग से अड़ मेहीं करना है इसलिए हम कश्मीरी लाल मिर्च का ही यूज दिसमें करेंगे और अच्छे से इन सबकों में मिक्स कर लेना है और अब इसमें मैं चिकन मिक्स कर लेंगी अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है अब हमें रख देना है इसको मेरिमेट करने के लिए 20-25 मिनट तक के लिए तब तक के लिए हम ग्रेवी के लिए जो मिक्स्चर बनता है उसकी तियारी कर लेते हैं तो मैंने एक पैन मेज तो मैंने यहाँ पर 2 टेबल स्पॉन आईल यूज किया है आप बटल का भी यूज कर सकते हैं अब हमें इसमें एड़ कर देना है तीन मीडियम साइज के प्याज जिनको हमने रफली चॉप कर लिया है यह एड़ कर देंगे और हमें प्याज को कर लेना है गोल्डन फ्राइ ताकि प्याज की जो कच्छी स्मेल है वो भी निकल जाए और प्याज उच्छे से सॉफ्ट हो जाएं और साथ ही हम इसमें एड करेंगे अधरक और लैसन जो हमने बारी बारी किसी कट करके रखे हुए हैं तो साथ में इनको भी फ्राइ कर लेंगे कि नहीं कि तो हम एक मिनिट के लिए हम इनको फ्राइ कर लेंगे गोल्डन फ्राइ होने तक हम इने और इतिकंगे प्यास गोल्डन फ्राइ हो चुकी है इसको हमने थंदा भी कर लिया है और अब हम इसे जार में निकाल लेंगे और इसका हम एक फाइन पेस्ट बना लेंगे और इसमें वन पोर्ट कप हमें पानी भी आड़ करना है तो देखें यह सारे मिक्चर को हमने एक जार में निकाल लिया है और अब हम इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे तो यह हमारा फाइन पेस्ट बन कर रेडिया हो चुका है और उसके बाद मेने रख दी है कडाई गरम करने के लिए मुझे करने है कुछ में साले रोस्ट उसके लिए मैंने ऊसके लिए मिनेंगे इक चमस जीरा ले लिया है एक चमस सौफ ले लिया है एक चमस धनिया ले लिया है और आर दस काजू ले लिया है और पांच्छे लाल मिर्चे ले लिया है साबुत और एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है और काली मिर्चे लिया है अच्छे और इन सब को मैं रोष्ट कर लूँगी अच्छे से तब त तो इसका बनाना के लिए लिए रख दिया और इसका हम बना लेंगे एक फाइन पेस्ट थोड़ा सामें इसमें वाटर एड किया है और इसमें जो हमने पहले वाला पेस्ट एक बनाया है वो भी इसमें एड़ कर लिया है तो ये ग्रेवी के लिए निक्स्चर रेडी है और फिर से मैंने कडाई लेली है उसमें डाला है मैंने मस्टर्ड ओयल को अच्छे सब गरम कर लिया है आप बटर भी यूज कर सकते हैं और सबसे पहले इसमें मैंने दो हली लाइची और एक काली लाइची इसमें मैंने डाली पूरी रेडी की है वह एड़ की है इसमें उसके बाद में मैंने आदा चम्मच हल्दी पावडर एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पावडर और थोड़ा सा नमक एड़ किया है और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी और यह जो हमने मैरिनेट करके रखा है चिकन और इसको भी इसमें एड़ कर लूँगी अच्छे से बुनने के बाद और आप अपने हिसाब से ओईल की क्वांटिटी कम या जादा कर सकते हैं और और ऑईल की जगा बटर का भी यूज कर सकते हैं तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें मैंने थोड़ा सा वाटर एड़ किया है तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है अब हम इसे कवर कर देंगे इसको लोग फ्लेम पे दस मिन के लिए को करेंगे तो मैंने उसको कुछ लेंड करने के लिए दिये चैप्टर तो मैं वही उसका चेक कर तो दिखेंगे चैप्टर मैं उसे रीड करा रही थी, तो मैं कल की उसकी प्रेपरेशन करा रही है, एक्जैन की तो इजे देगें, अजे चेकन मसाला हमारा बनकर रेडी है, हमने जो रहा दनिया चॉप करके रखाता है यह इस में अड़ कर दिखें, रेश्टोरेंट इस्टाइल क्रीम और विगुद अच्छाएं अच्छाएं से रहा नहीं है, आधे, उसाने तो मैं आधे, अच्छाएं में टेक्चर वाली चिकन मसाला रेसिपी हमारी बनकर रेडी है